आज के इस डिजिटल दौर में petrol भरवाते समय लोगों के मन में एक शंका petrol वो चोरी की जरूर रहती है। उनका यह मानना रहता है कि अब पेट्रोल पंपों में मीटर को फीड करके petrol की चोरी की जाती है। ऐसे में हर लोगों के मन में यह सवाल ज़रूर रहता है कि क्या सच में हमारे petrol की चोरी हो रही है, क्या सच में petrol पंप में कुछ खास अंकों में मीटर को फीड करके पेट्रोलों को वो चोरी किया जाता है, या यह एक वहम है। ऐसे में आज हम इस वो खबर के माध्यम से आपको हकीकत बताएंगे कि क्या सच में petrol पंप में petrol की चोरी होती है या यह लोगों का वहम है। वहीं petrol पंप के वो सेल्समैन वो कमलेश ने बताया कि आज के इस डिजिटल युग में petrol पंप की मशीन में जितने रुपए का petrol आप फीड करवाएंगे उतने का petrol ही petrol पंप की मशीन के द्वारा दिया जाता है। लेकिन आज के समय में लोगों के दिमाग में यह बैठ गया है कि petrol पंप वाले कुछ खास नंबरों पर मीटर सेट किए रहते हैं जिससे हमारे petrol की चोरी होती है। लेकिन petrol पंप के सेल्समैन का मानना है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
आपने 500 की जगह आपने 510 का तेल डलवाया है, तो आखिर ऐसा क्यों, क्या क्या कारण है?
जी। हमें ये लग रहा है कि 500 का ये फिट किए रहते हैं मीटर, इसमें कुछ कम ना, इसलिए हम कुछ आगे पीछे कर देते हैं।
तो क्या ऐसा कभी हुआ है आपके साथ?
नहीं, मेरे साथ तो ऐसा नहीं हुआ, पर लोग कहते हैं कि ये
लोग कहने में आप लोग हैं, लेकिन इनका मानना है, जैसे हमने अभी बात की, तो ये कहते हैं ऐसा कुछ नहीं होता है मशीनों में, तो क्या कहेंगे आप, क्या ऐसा?
अब ये तो जैसे जिसको ये है शंका है, शंका के लिए अपन आदमी अगर आगे पीछे कर लेता है, कोई जब पकड़ेगा तो अपने आप वही नहीं बोल देगा। आदमी को किसी को ये लगेगा कि कम दे रहा है, तो वहीं पे टोक देगा कि आप क्या कर रहे हो। बस आदमी अपनी बचौकर के लिए ऐसा कर रहा है कि भाई हम सेफ रहें।
आपका नाम भी है?
नागेंद्र सिंह।
ठीक मिलता है, ये बात कहाँ तक सच है?
ये सिर्फ ग्राहक की सोच पे डिपेंड है। बाकी मशीन की जो फीडिंग है, आप अगर 100 का तेल लेंगे या 110 का लेंगे, कुछ भी फीड कराएंगे तो जो मशीन में फीड हो जाएगा वही तेल ही मिलेगा आपको, और बाकी ऐसा कुछ है नहीं फीडिंग पे कुछ भी।
वो तो ऐसे ग्राहक आपके पास लगभग कितने आ जाते हैं पूरे दिन में?
अब ये मान के चलिए कि दिन भर में हमारे यहाँ ग्राहकों की संख्या इस मामले में कम से कम अगर 200 ग्राहक आता है तो 100 ग्राहक तो सिर्फ यही आता है कि हमको 101 का दे दो, हमको 99 का दे दो, हमको 501 का दे दो। अधिकतर 100 मतलब 100 ग्राहक इसी तरह का आता है। कुछ लोगों का कहना है कि भैया 100 में नहीं डलवाना चाहिए, कुछ लोगों का कहना है कि भैया 100 में फिटिंग होती है, 110 का डाल दीजिए, हमें 99 का डाल दीजिए। ऐसा कुछ भी नहीं है, आप जितना पेमेंट देंगे हमको तेल उतना मिलेगा।
लगभग? फिर और भी वो क्या परेशानियां मिलती हैं देखने को, जैसे लोग जब 102, 105, 100,
बात यह है ना कि अब मान लीजिए अगला जो ग्राहक खड़ा है उसने कहा कि भैया हमको 110 का दे दीजिए, तो जो नहीं जानता वो भी कह रहा है कि भैया हमको भी 110 का दे दीजिए। बस यही धारणा चलती रहती है।
तो क्या पहले ऐसा होता था क्या इसके पहले?
पहले इस तरह नहीं होता था। पहले मान लीजिए कि सेल्समैन की गलती के कारण मान लीजिए जैसे सेल्समैन होशियार है, ग्राहक को कम तेल नापता था, आपको ऐसा नहीं है हर जगह।
5-10।
आपका नाम?
कमलेश सिंह।